हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है तुम सबका तुम्हारे प्यारे से चैनल Learn with RG में। ये जो है Hope series का पांचवा वीडियो लेक्चर है, है ना। पिछले वीडियो लेक्चर में जैसा कि बताया गया था कि हम लोग क्या करने वाले हैं, इसमें एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। और चैप्टर का जो है ये एक्सरसाइज बहुत ज्यादा आसान है ना, एकदम विद्या कसम खा के बोल रहे हैं, बहुत आसान है, ऐसे तुम लोग बोलते हैं बहुत आसान है, ठीक है। तो इसके हम लोग सवाल सबको देखते हैं किस तरह से सॉल्व किया जाता है। ये जो चैप्टर हम सॉल्व करेंगे तुम लोगों को पता है कि इससे जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो हम लोग को मिलेगा ये तो हम सॉल्व कर देंगे, इसको घर में तुमको बनाना, अगर दिक्कत होगी तो पीडीएफ देखेगा, पीडीएफ से बनाना है। उसके एक्स्ट्रा भी हम लोग क्वेश्चन ग्रुप में डालेंगे, उसको सॉल्व करके तुम लोग ग्रुप में जो है भेज दोगे। और पूरा जिस तरह से तुम लोग इन्वॉल्व है ना, पूरे ये जो लेक्चर चल रहा है इसके साथ जो तुम लोग होमवर्क बना के भेजता है, समझ गया, बहुत तुम लोग को सबको एक एक चॉकलेट जब आएंगे ना ऑफलाइन क्लास में सबको देंगे दो रुपया वाला, ठीक है, दो रुपया वाला मंच, समझ गया। तो चलो हम लोग वीडियो को करते हैं स्टार्ट, समझ गया, बहुत बोल देते हैं क्या। आओ है क्या एक्सरसाइज 1.2 में, बहुत देखो लुल्लू पुच्चू वाला क्वेश्चन है सबसे पहला, है ना, जो कि हम लोग दो क्लास में बनाते हैं। लगे सर दो क्लास का क्वेश्चन यहाँ कोई अच्छा दे सकता, समझ गया। ये चैप्टर जो काहे दिया है इसमें तो हमको आपके समझ में नहीं। अरे आओ पहला क्वेश्चन बोला है क्या, क्या बोला है तुमको जाकर के 140 है ना, दिया हुआ 140। क्या बोला है तुमको जाकर के निम्नलिखित संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में क्या करे, व्यक्त करे। आओ तो 140 है, 140 बराबर यहां पर से 140 को तोड़ देगा 70, फिर दो से तोड़ेगा 35, फिर तोड़ेगा दो से, दो से नहीं रहा पांच से, पांच सत्ते पैंतीस। तो ये हो गया तुमको जाकर के दो गुना दो गुना पांच गुना क्या रे सात, यही हो जाएगा तुमको जाकर के आंसर, है ना। अब कोई कोई बोले कि सर बुक का तो आंसर नहीं आया है, तो चलो तुम लोग जो बोल दिए तो बुक का आंसर अगर मिलाना है तो यही दो गुना दो को दो का स्क्वायर, जबकि आवश्यकता इसकी नहीं है। सवाल को अगर समझोगे तो बोला अभाज्य गुणनखंड, तो ये भी अभाज्य है, ये भी अभाज्य है, ये भी अभाज्य है, ये भी अभाज्य, हो गया खत्म, समझ गया। बुक का आंसर के पीछे नहीं घुसना है, ठीक है। फिर भी तुम लोग बोला कि नहीं सर, किसी किसी को होता है कलेजा में ठंडक नहीं पड़ता, बोला सर जब तक आंसर नहीं मिलेगा ना हम कुछ नहीं सुनेंगे, समझ गया। प्रोसेस कैसा भी रहे आंसर मिलना चाहिए क्या। चलो उस सब के लिए पांच गुना यही हो जाएगा क्या आंसर। देखो इसका बाकी क्वेश्चन में हमसे सॉल्व नहीं करवाओ, समझ गया, मेरा इज्जत तुम्हारा इज्जत तो हम लोग के हाथ में, समझ गया, और हम सॉल्व नहीं करेंगे इसका। आओ हम लोग चलते हैं दो नंबर के क्वेश्चन में। क्या बोला है तुम जाकर के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ तथा क्या ज्ञात कीजिए, एलसीएम ज्ञात कीजिए। इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल एलसीएफ गुना एलसीएम होता है कि नहीं। ऑफ कोर्स होता है, है ना, फिर भी हम लोग जांच भी कर देंगे। दो नंबर है, बोला कि सर क्या है 26 है और इक्यानबे है, ठीक है ठीक है।
चलिए 26 को हम लोग लिखेंगे तुमको जाकर के 26 दो गुना तेरह, ठीक है, तोड़ लेना तो तुम लोग को तोड़ देंगे हम। चलो सात गुना तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे होता है। क्या बताए थे तुमको जाकर के एलसीएफ में, अगर तुम लोग को याद हो तो क्या बताए थे कि जो क्या हो तुमको जाकर के सब किसी दो में या सब में कॉमन हो। ये तौर जो है ना क्या बोलता पैरिम फंस रहा माइक का तौर, जो क्या हो तुमको जाकर के सब में कॉमन हो, है ना। और एलसीएम में क्या बताए थे, जो सब में कॉमन हो बाकी सब, ठीक है, आओ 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 आओ, आओ। जो सब में कॉमन हो, है ना। आओ देखो कॉमन क्या है इसमें तुमको जाकर के तेरह, है ना, क्या कॉमन है तुमको जाकर के तेरह, तो एचसीएफ हो जाएगा तुमको जाकर के, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग एचसीएफ, देखो इज्जत से लिखेगा एचसीएफ छब्बीस इक्यानबे बराबर जो सब में कॉमन हो, बोला कि क्या कॉमन है, बोला कि सर तेरह कॉमन है, बोला मारो आंसर मारो उसको, ठीक है। अब बाकी बोला एलसीएम, एलसीएम छब्बीस इक्यानबे बराबर, बोला कि जो कॉमन है, है ना, उसको अब बाकी सब, ठीक है, इसको कर लेगा गुना तुम लोग जाकर के, तो हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस और छब्बीस सत्ते कर लेना, ठीक है, तो छब्बीस सत्ते हम लोग का हो जाएगा सात छक्के बयालीस, देखो गुना में गलती बोलना नहीं, समझ गया ना, अपने से कर लेगा, सात छक्के बयालीस, सात दूनी चौदह, चार अठारह, ठीक है। अब बोला है क्या कि क्या पहली संख्या गुना दूसरी संख्या एलसीएम गुना एचसीएफ होता है, तो हम लोग उसका जांच भी कर देगा, जो जो बोला है सब कुछ करना है, समझ गया, चोरी चकेड़ी फकेड़ी नहीं करेगा। आइए जांच करो, क्या पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर एलसीएम गुना एचसीएफ होता है कि नहीं, तो हम लोग गुना करके देख लो। पहली संख्या है तुमको जाकर के 26 गुना हो जाएगा तुमको जाकर के इक्यानबे बराबर, देखो एलसीएम कितना आया है, एलसीएम एक सौ बेरासी और एचसीएफ कितना आया है तेरह। देखो यहाँ पे हम तुम लोग को ठगने वाले हैं, इसको गुना करेंगे, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह अट्ठे <laughs> चलो मजाक करते थे, तेरह दूनी हो गया छब्बीस, तेरह अट्ठे एक सौ चार और दो एक सौ छह और तेरह एकम तेरह और दस, तेरह दस हो गया तुमको जा करके तेईस, ठीक है। इधर भी गुना करके आ जाएगा तुमको जा करके, इतना ही बाबू गुना का रिस्क हम नहीं लेते, तुम लोग अपना देख लेना, दोनों बराबर ही आएगा हमेशा, समझ गए, तो रूल ही है। तो ये हो गया बराबर, ठीक है, जैसे बराबर हो जाएगा यहां पर बाबू इज्जत से हम लोग लिख देंगे क्या, प्रूफ्ड, ठीक है। बाकी जो है दो तीन क्वेश्चन है बहुत समझ गया, बना लेना तुम लोग, ठीक है। ये कैप्चर हो जाता है, मिटाएंगे इसको हम। देखो बाकी सब क्वेश्चन को तुम अपने से बना लेगा, समझ गया, इसमें कुछ नहीं, कहीं कुछ नहीं रखा हुआ, बहुत आसान। देखिए अब क्या है तुमको जाकर के तीन नंबर, चलो हम्म तीन नंबर में, तीन नंबर में यहीं पे तो हम लोग सीखेंगे क्या क्या है तुमको जाकर के बारह पंद्रह और इक्कीस। तो बारह बराबर लिखेंगे तीन, सॉरी सॉरी दो दूनी चार तिया बारह, पंद्रह लिखेंगे तीन पच्चे पंद्रह, इक्कीस को लिखेंगे तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इसके बारे में, एचसीएफ के बारे में बोला, लिखिए सर लिखिए, एचसीएफ बारह पंद्रह इक्कीस बराबर, ठीक है। बोला है कि जो सब में कॉमन हो, देखा जाए, देखो हम जो ऐसे घेरते हैं ना नेता सब, समझ गया, नेतागिरी तुम लोग नहीं करते, तुम लोग काहे घेर देता है, तो तुम लोग को समझाने के लिए करते हैं, समझ गया, तुम लोग नहीं घेरेगा। ये देखो जो सब में कॉमन हो, है ना, तीन है ना तीनों में कॉमन, तो एचसीएफ बोला कि सर इसका हो जाएगा क्या तीन। अब बोला कि एलसीएम बोलो बाबू बारह पंद्रह इक्कीस बराबर क्या हो जाएगा, जो सब में कॉमन हो, बोला कि क्या कॉमन है, बोला तीन कॉमन है, तो तीन लिख दिया, बाकी सब दो लिख दिया, फिर दो लिख दिया, फिर पांच लिख दिया, फिर क्या लिख देगा तुमको जाकर के सात लिख देगा। बात समझ आ रहा है। अच्छा अगर यहां पर अगर दो रहता, ध्यान से एक बात समझ लो, क्या बोला है, किसी दो में भी कॉमन हो, तो अगर ये दो एक बार कॉमन आ जाता है, इसमें एक बार कॉमन आ जाता है, जैसे मान लो कि यहीं पर अगर सात रहता है, ज्यादा समझेगा, सात रहता, तो इस सात को जो है ना दो बार नहीं लिखता, एक ही बार लिखता। दो में भी कॉमन रहेगा तो एक ही बार लिखना, किसमें, एलसीएम में, एचसीएफ में तो सब में रहना चाहिए कॉमन, नहीं रहेगा सब में कॉमन तो एक हो जाएगा, ठीक है, कुछ भी कॉमन नहीं रहेगा तो क्या हो जाएगा, एक आंसर हो जाएगा। अब बाकी सब तो गुना हो जाएगा एलसीएम में। लेकिन यहां पे क्या है, अगर इसमें भी सात रहता तो ये दोनों को दो बार सात नहीं था, बाकी सब बोलते ना दो गुना दो लिखता, पांच गुना सात तुम लिखता, फिर ये सात, लेकिन तुम क्लियर है, ठीक है, चलो हाँ दो गुना दो गुना पांच गुना सात, चलो गुना कर लेते हैं, <laughs> पांच दूनी दस है ना, दस दूनी बीस, बीस तिया साठ, और सात छक्के बयालीस, चार सौ बीस, समझ गया। ये चार सौ बीस वही है जो हर एक वीडियो में एक तो डिसलाइक करके जाता है। <laughs> हाँ, एक तो कोई आता है डिसलाइक करने के लिए वीडियो को, वही है, उसी के लिए आंसर निकाले हम। नहीं अच्छा है डिसलाइक वाला सब कम तो आता तो है, गुस्सा ना मत।
देखो जैसे तीन का दो नंबर है ना, तीन का दो नंबर है ना, तीन का दो नंबर में भी किसी किसी को हो सकता है कि प्रॉब्लम हो जाए। ये तीन का एक है, ठीक है, तीन का दो नंबर जैसे है क्या, देखो सत्ताईस, तेईस और उनतीस, समझ गया। सारा संख्या कौन सा संख्या है, अभाज्य संख्या, तो इसमें कुछ कॉमन आना तो मुमकिन नहीं है, ना मुमकिन है, ना मुमकिन। तो सत्रह को बहुत से बहुत हम लोग लिख सकते हैं सत्रह गुना एक है ना, तेईस को लिख सकते हैं हम लोग बहुत से बहुत तेईस गुना एक, उनतीस को लिख सकते हैं उनतीस गुना एक, हम्म लिख सकते हैं ना। तो एच सी एफ हो जाएगा तुमको जाकर के एच सी एफ सत्रह तेईस उनतीस बाबू एक, समझ गया, कुछ भी कॉमन नहीं रहेगा ना, सबका मालिक। <laughs> एलसीएम, एलसीएम हो जाएगा एलसीएम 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 सत्रह गुना तेईस गुना उनतीस, तो सत्रह गुना तेईस, सत्रह तेईस उनतीस, समझ गया। तो इसको हम लोग गुना, सोचना भी नहीं कि हम इतना बड़ा गुना करने वाले, अपना करना, समझ गया। हाँ तो ये आंसर हो जाएगा, लेकिन ठीक है यहाँ पे भी आंसर छोड़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उम्मीद है कि पूरा समझ में आ रहा होगा। देखो मेन जो है ना इसमें क्वेश्चन दो या तीन तो है बढ़िया बढ़िया, चार पाँच छह ये सब है, ठीक है। चार नंबर भी बहुत आसान है, चार नंबर ऐसा क्वेश्चन तुम लोगों को ग्रुप में भेजा जाएगा। कैप्चर हो गया ये, मिटाते हैं अब इसको। पढ़ रहा है ना घर में तुम लोग पूरा मन लगा करके, क्या हम्म पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, लिखो तो कमेंट में लिख दो तो हाँ पढ़ रहे हैं, लिखो तो यहाँ तक है, है ना। हाँ बी एम पता करते नहीं कौन सा रहता है कौन सा, ठीक है। लिखो तो नीचे में कमेंट में कि हाँ पढ़ रहे हैं, ईमानदारी से लिखेगा, नहीं भी पढ़ रहा फिर भी लिखो ताकि हमको पता चले यहाँ तक वीडियो, बोला नहीं पढ़ रहा फिर भी कैसे लिख लिख दो ताकि हमको पता चले यहाँ तक तो पहुंचा तुम लोग वीडियो देखते देखते, ठीक है। थोड़ा कैमरा देख लेते हैं कि चल रहा है कि नहीं, बंद, हाँ चल रहा है बाबू। कोई कोई दिन जो है ना कैमरा अभी बीच में बंद हो जाता है, समझ गया, बाद में पता चलता है कि हो तो बंद है। चार नंबर जैसा क्वेश्चन देखो आने का बहुत ज्यादा चांस है, ठीक है। एच सी एफ बोला है तीन सौ छह और छह पाँच सात बराबर नौ, है ना। ये पहली संख्या हो गया, ये दूसरी संख्या हो गया, नौ दिया हुआ है, तुम समझ रहा है एलसीएम मांगेगा, एलसीएम, ठीक है। तो हम लोग यहां पे लिख देंगे चूंकि एलसीएम गुना एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, ठीक है। तो चलो इसलिए हो जाएगा तुमको जाकर के क्या एलसीएम ना निकालना है, तो एलसीएम बराबर हो जाएगा पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, सबको निकाल लेना तुम लोग क्या, बट्टे एलसीएम नहीं नहीं एचसीएफ, एचसीएफ बराबर के नीचे बराबर। हम्म, पहली संख्या 306 है बाबू, पाँच सौ, पाँच सौ नहीं नहीं नहीं, छः सौ संतावन बट्टे एच सी एफ देख लो कितना है 9, ठीक है, 9 से इसको कटाओ, ये कट जाएगा 9 से, नौ तिया नौ तिया नौ तिया नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, आंसर हो जाएगा हम लोग का चौंतीस गुना छः सौ संतावन। कर देना बाबू, गुना में वीडियो बढ़ा जाए, 5 मिनट गुना करने में लगेगा ना, 100 एम बी बढ़ जाएगा, फिर अपलोड करने में पैसा कर लेना, ठीक है। हम इसी को आंसर समझते है ना, गुना ठोक कर लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दे देखो, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, समझ गया, यही क्वेश्चन को तो समझना हम लोग को, 5 नंबर 6 नंबर को, बाकी किसको समझना, बाकी सब तो तुम लोग फटफट उड़ाता है क्या, तो बना भी लिया होगा। आओ देखो, जांच कीजिए कि क्या, ठीक है, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए 6 का पावर n 0 पर समाप्त हो सकती है। ओए 0 पर समाप्त हो सकती है, ठीक है। पहले तो लिखो तुमको जाकर के क्या हो सकती है, लिख देते हैं हम लोग क्या, 5 नंबर है ना, 5 है, 5 है, 5 है जी बिल्कुल। माना कि 6 का पावर n 0 पर समाप्त हो सकती है। देखो जीरो पे समाप्त होने का मतलब क्या हुआ, यहां पे समझते हैं हम लोग। जीरो पे समाप्त होने का मतलब, जैसे जीरो पे कौन समाप्त होता है, जैसे 50 समाप्त होता है, 100 समाप्त होता है, 220 समाप्त होता है। तो ये सब जितना संख्या देख रहा है ना, इस सब संख्या में किससे भाग लग जाएगा तुमको जाकर के 10 से। लास्ट में जीरो रहेगा तो जीरो जीरो नहीं काट देगा, 10 से सब में भाग लग जाएगा, ठीक है। तो अर्थात क्या हुआ इसका मतलब, अर्थात 6 का पावर n 10 से पूर्णतः, 10 से पूर्णतः क्या होगा, विभाजित होगा। 10 से पूर्णतः क्या होगा तुमको जाकर के विभाजित होगा, ठीक है। तो 10 से जिसमें भाग लगेगा, जैसे मान लो कि एग्जांपल लेते हैं हम लोग, जैसे 30, 30 में अगर 10 से भाग लग रहा है तो 30 बराबर क्या होगा, 2 गुना 5 गुना ऐसे, या 2 गुना 3 गुना 5। देखो 30 को ऐसे हम लोग लिख सकते हैं ना, 3 गुना 10 लिख सकता है कि नहीं लिख सकता, 3 गुना 10 30 होगा ना, है ना। 50 को क्या लिख सकता है, 50 को 5 गुना 10 लिख सकता है ना, लिख सकता है। तो इस 10 को हम लोग क्या लिख सकता है, फिर बोला क्या लिख सकते हैं, 2 गुना 5। इस 10 को भी क्या लिख सकता है, 2 गुना 5। इसका मतलब हम लोगों को क्या पता चल रहा है कि अगर लास्ट में 0 है तो भाग किससे लगेगा बाबू, 10 से। अगर 10 से भाग लग रहा है, है ना, तो इसका मतलब उसमें किससे भाग लग जाएगा, 2 से और 5 से, क्योंकि जिसके लास्ट में 0 हो उसमें भी 10 से 2 से भाग लगता है, और जिसके लास्ट में तुमको जाकर के 0 हो उसमें 5 से भी भाग लगता है, ठीक है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, अतः इसके गुणनखंड में क्या होगा, 2 तथा 5 सम्मिलित, देखो ये सब लिखना पड़ता, थ्योरेटिकल सवाल है ना, सम्मिलित होगा। 2 तथा 5 क्या होगा, सम्मिलित होगा। क्यों ऐसा होगा तुमको जाकर के ये बात यहां पे लिख देते हैं इस जगह पे, क्यों ऐसा होगा, चूंकि 10 बराबर 5 गुना 2 या 2 गुना क्या होता है तुमको जाकर के 5, परंतु चाहे परंतु छोड़ो, अब लिख देते हैं यहां पे, अब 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 लिख देते हैं, अब अब लिख देते हैं, ठीक है। गर्मी लग रहा है बाबू, गर्मी। चलिए आइए, हम्म, अब क्या करना होगा तुमको जाकर के 6 का पावर n बराबर, बोला कि क्या होगा सर 6 का पावर n बराबर, तो बोला कि सर 2 गुना 3 का पावर n, है ना, 2 गुना 3 का पावर n। अब तुम ध्यान से देखना, देखो 3 है उससे मतलब नहीं है, लेकिन 2 5 भी होना चाहिए, बात समझ रहा है, 3 है तो उससे मतलब नहीं, लेकिन 2 5 भी होना चाहिए। तो क्या बोलो यहां पर 2 तो है, 5 है, तो 10 पूरेगा कभी, 5 दूनी 10, लास्ट में 0 कभी आ सकता है, लास्ट में 0 आएगा तो 2 5 तो रहबे करेगा उसमें हमेशा हमेशा और हमेशा हमेशा 7 जन्म तक, ठीक है। आओ तो क्या लिखेंगे तुम जाकर के यहां 6 के पावर n के गुणनखंड में क्या है तुमको जाकर के 5 सम्मिलित नहीं है। तो क्या लिख देंगे, अतः नहीं है, तो अतः 6 का पावर n 10 से विभाजित नहीं होगा। 6 का पावर n क्या होगा तुमको जाकर के 10 से विभाजित नहीं होगा। तो 10 से विभाजित होता तो उसमें 5 रहता। जैसे कोई संख्या अगर 6 से विभाजित है, जैसे 6 से विभाजित क्या है, 18 है, है ना, तो देखो तो 18 को तो, तो 2 गुना 3 गुना 2 दूनी 3, है ना। 6 बराबर क्या होता है, 2 गुना, यहां लिख देते हैं 6 बराबर जो है क्या होता है, 2 गुना 3 होता है, 6 बराबर 2 गुना 3 होता है ना, 2 तिया 6। तो देखो 18 में 6 से भाग लगता है, 6 तिया 18, लेकिन तो 18 में 2 और 3 भी जरूर रहेगा हमेशा, ये बात को हमेशा को ध्यान रखोगे। तो अगर 10 है किस कोई अगर 10 आता उसमें, तो उसमें तो 5 2 5 रहता है, क्योंकि 5 दूनी 10 होता है। क्लियर है ना बात। तो देखो तो यहां पे 6 का पावर n क्या हुआ तुमको जाकर के 10 से विभाजित नहीं है। क्यों नहीं है विभाजित, क्योंकि उसमें 5 नहीं है, है 5 दिख रहा है तुम लोग को, नहीं है 5। तो क्या लिख देंगे, अर्थात, अर्थात बोला क्या कि 6 का पावर n 0 पर या शून्य पर समाप्त नहीं हो सकता। ठीक है, थियोरेटिकल क्वेश्चन है, इसको इसी तरह से बनाया जाता है। ठीक है, यहां पर हम लोग बाबू सुंदर से सजा करके क्या लिख देंगे, प्रूव्ड। बात हो गया खत्म, कहानी हो गया इस जो है क्वेश्चन का भी खत्म, ये हो जाता है कैप्चर। ठीक है, तब हम लोग देखेंगे तुमको जाकर के 6 नंबर का क्वेश्चन को हम लोग किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब 6 नंबर के क्वेश्चन को समझते हैं। उसमें क्या बोला है तुमको जाकर के कि 7 गुना ग्यारह प्लस तेरह प्लस तेरह, है ना, ये क्या है तुमको जाकर के भाज्य संख्या क्यों है, क्यों है? तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहले क्या समझना होगा, बोलो क्या समझना होगा कि भाज्य कौन होता है। तो कुछ संख्या जैसे हम लोग लिखते हैं दो तीन ठो, जैसे लिख दिया 2 3 4 5 6, तो इसका गुणनखंड देखो, 2 का गुणनखंड क्या क्या होगा, 1 और 2, ठीक है, 3 का क्या होगा, 1 और 3, 4 का क्या होगा, 1 2 और 4, 5 का क्या होगा, 1 और 5, 6 का क्या होगा, 1 2 3 6 होगा ना। तो इसी में से कुछ संख्या क्या है, भाज्य है, और कुछ तो संख्या क्या है तुमको जाकर के अभाज्य है। तो देखो जिसका गुणनखंड 2 को है, है ना, तो ये सब हो जाता है अभाज्य, ये अभाज्य हो गया, ये भी अभाज्य हो गया। लेकिन 2 से ज्यादा जैसे आया, चाहे 3 गो हो कि 4 गो हो कि 20 गो हो कि 50 गो हो, ठीक है, 2 से अधिक अगर हो गया तो हो जाएगा वो भाज्य, अगर 2 है तो क्या हो जाएगा, अभाज्य। तो हम लोग को इसको भाज्य दिखाना है ना, तो हम लोग को क्या दिखाना होगा, इसका गुणनखंड 2 से अधिक है। देखो दुनिया में कोई भी संख्या 1 को और 0 को छोड़ करके सबका 2 गुणनखंड होता ही है। जैसे 5 किससे किससे भाग लेगा, 1 से 5 से, है ना। जैसे कि कोई संख्या तुमको जाकर के मान लो कि पांच, यहां पे लिखते हैं, जैसे मान लो कोई संख्या 532, तुमको ये नहीं पता चलेगा कि किससे भाग लग रहा है, छोड़ दो सब कोई भूल जाओ तुम, तुमको ये तो पता है कि उसमें एक से और 532 से भाग लग ही जाएगा, लग जाएगा ना। दो तो सबका गुणनखंड एकदम एकदम ये होगा ही होगा, है ना, लिखा हुआ है ये बात, बात समझ रहा है। तो इसी तरह से जो है हम लोग क्या देख रहे हैं, या तो दो है और दो से अधिक जैसे दिखाया, तुम बोला कि सर लास्ट में दो है तो इसमें दो से भाग लग जाएगा, तो ये हो गया भाज्य, है ना। दो गुणनखंड तो सबका होता है, दो से एक फाजिल हम लोग को दिखाना है बस। तो देखो यहां पे भी हम लोग वही काम करेंगे। देखो यहां पे कॉमन क्या है, तेरह, है ना, बच रहा है क्या, सात गुनी ग्यारह प्लस एक, ठीक है। तो देखो यहां पे इसका कई गुणनखंड हुआ, जैसे कि मान लो कि कहीं पे लिखा हुआ है दस, दस को तुम क्या लिख सकता है पांच गुना दो, तो पांच गुना दो जैसे है तो तुम तो ये बोल सकता है कि जो भी इसका आंसर आएगा उसमें किससे भाग लग जाएगा, पांच से, या उसमें किससे भाग लग जाएगा, दो से, क्योंकि गुने करके ना लिखा है, जिस चीज से कोई चीज में गुना करेगा उस चीज से उसमें भाग भी लग जाता है, लग जाता है ना। तो सेम टू सेम यहां पर अगर हम लोग देखेंगे, ध्यान दो, तो इस पूरे संख्या में देखो किससे किससे भाग लग जाएगा। सबसे पहले बताओ, इसको जो पूरे तुम तोड़ा, ठीक है, वो जो संख्या आया मान के चलो कि आया 516, 500 मान लो 13 आ गया, कितना आ गया 513, तो 513 जैसे आया तो तुमको ये बात तो पता चल गया कि उसमें किससे भाग लग जाएगा तुमको जाकर के सबसे पहले एक से, फिर 513 से, और इसके बगल में क्या बैठा हुआ है, तेरह बैठा हुआ है, तेरह से गुना हो रहा है ना ये, तो तेरह से भी लग जाएगा। तीन गुणनखंड हम लोग को मिल गया। तो इस चीज को हम लोग को यहां पे लिखना होगा, यहां दी गई संख्या किससे किससे तुमको जाकर के तेरह, सॉरी दी गई संख्या एक से, स्वयं से तथा किससे तुमको जाकर के तेरह से विभाजित है। तो कै गो गुणनखंड हो गया बाबू, कै गो गुणनखंड हो गया, देखो कै गो गुणनखंड हो गया, एगो, ठीक है, तुमको जाकर के उसके बाद स्वयं मतलब जो संख्या आएगा दो गो और तेरह यानी कि तीन गो। तो यहां दी गई संख्या एक से, स्वयं से और तेरह से क्या है, विभाजित है। तो क्या लिख देंगे, अतः यह एक क्या है तुमको जाकर के भाज्य संख्या है, ठीक है। सिर्फ एक ठो कॉमन तुमको ले लेना है, तो अगला नंबर में तुम देखना है कि कॉमन क्या है, कॉमन को साइड कर देना इधर, है ना, तब तुम लिख देना यहां दी गई संख्या एक से, स्वयं से और जो कॉमन आएगा उससे विभाजित है, अतः यह क्या है तुमको जाकर के एक भाज्य संख्या है। चलो ये कैप्चर हो जाता है। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन तो फिर दो क्वेश्चन है, समझ गया, तुरंत हम लोग कर लेंगे इसको।
देखो क्या बोला है, लास्ट क्वेश्चन देखो सेवन नंबर वन बाई टू का सेवन। किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, इस पथ इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, है ना, उसके बाद जबकि इसी मैदान का चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगता है। मान लीजिए दोनों एक ही स्थान से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं, एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय के बाद पुनः प्रारंभिक बिंदु पर क्या करेंगे तुम क्या करके मिलेंगे। यानी कि सर्कुलर कोई मैदान है, ऐसा वृत्ताकार मैदान है, है ना, इस पे यहां से एक जो है रवि और एक कौन है, रवि और सोनिया, है ना, यहां से जो है ये लोग दौड़ घूमना शुरू करती है, तो रवि का स्पीड ज्यादा है, ये ज्यादा घूम जाएगा, सोनिया का स्पीड कम है, ये धीरे धीरे घूमेगी। तो हो सकता है कि रवि पांच चक्कर लगा करके यहां आ जाए, तब तक सोनिया तीसरा चक्कर लगा करके यहां आए। तो ऐसा कब होगा यही ज्ञात करना है, दोनों जाकर के कहां पर मिलेगा, ठीक है। तो इसी चीज को हम लोग बोलते हैं क्या, दोनों आपस में, जैसे तुम जाकर के एट का टेबल और फोर का टेबल पढ़ना, या एट का टेबल और ट्वेल्व का टेबल तुम पढ़ना शुरू किया, तो एट वन जा एट, एट टू मतलब हिंदी है ना, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, है ना। उसके साथ साथ तुम जाकर के बारह का भी टेबल पढ़ना शुरू किया, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, दोनों आपस में जाकर सबसे पहले कब मिला, चौबीस पे मिला, है ना। तो इसी चीज को बोला जाता है आठ और बारह का एलसीएम। हम लोग को क्वेश्चन भी यही पूछ रहा है, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे तुमको जाकर के सात नंबर प्रारंभिक बिंदु पर मिलने का समय बराबर, है ना, दोनों कहां पर मिलेगा आपस में जाकर के, तो उसके लिए हम लोग बोलते हैं ये क्या लेना होगा तुमको जाकर के एलसीएम, किसका किसका तुमको जाकर के बाबू अठारह और किसका तुमको जाकर के बारह का। तो यहां पे हम लोग अठारह को तोड़ लेंगे, ये सब तो तुम लोग कर लेगा। अब दो तिया छह तिया अठारह और बारह को तोड़ लेगा दो गुना दो गुना तीन, तो एलसीएम हो जाएगा अठारह बारह बराबर, जो सब में कॉमन है, देखो क्या कॉमन है, दो कॉमन है, है ना, अब बाकी और तीन भी कॉमन है, ठीक है, दो कॉमन हो गया यहां से, तीन भी कॉमन हो गया यहां से, और बाकी सब, तो तीन बज गया, दो बज गया, उम्मीद है कि छत्तीस हो जाएगा, है ना, छत्तीस मिनट यही हो जाएगा क्या तुम जाकर के आंसर। बहुत बड़ा खुशखबरी, एक्सरसाइज 1.2 भी खत्म हो गया। अब अगले दिन जो है हम लोग एक्सरसाइज 1.3 को स्टार्ट भी करेंगे, खत्म भी करेंगे, ठीक है। बहुत जल्दी मिलेंगे, जल्दी जल्दी मिलते हैं, डेली लगभग मिल ही जाते हैं, ठीक है। तब तक तुम लोग घर में पूरा खूब मेहनत करना, ये सब का पीडीएफ भेज दिया जाएगा, है ना। एक्स्ट्रा होमवर्क मिलेगा उसको बना के भेजना, इसको नोट करोगे, नोट करके जो है कुछ इसका पेज का जो है फोटो लेकर भेजना, ताकि हमको पता चले कि तुम लोग पढ़ रहा है, ठीक है। और वीडियो के एंड तक जो सब पहुंच गए हो तुमको जा करके, है ना, उसको आज कोई कमेंट नहीं करवाएंगे, ठीक है, कोई कमेंट नहीं करवाएंगे, इसलिए उसको नीचे में तुम लोग कमेंट में लिखेगा नो कमेंट, ठीक है। जो भी यहां तक पहुंच गया है क्या क्या करवा देते, चलो छोड़ दो आज मत करो, ठीक है। उम्मीद है कि तुम लोग जरूर देखता हो, कल करवाएं, रोज रोज करवाएंगे, पता चल जाएगा, वीडियो के एंड में आके देख लेगा, बीच में भी करवाए थे ना कमेंट, ठीक है। तब तक जो है पूरा मेहनत करो, है ना, बाकी सारा सब्जेक्ट को धीरे धीरे अपने से पढ़ो, मैथ खूब बनाओ, समझ गया। जब हम लोग ऑफलाइन क्लास में मिलेंगे तो दोनों एक दूसरे से नजर हम लोग मिला सके कि हम भी पूरा क्लास लिए हैं ऑनलाइन और तुम लोग भी किया है पूरा ऑनलाइन, ठीक है, यही इंपॉर्टेंट है इसमें, समझ गया। चलो मिलते हैं हम लोग बहुत जल्द नई वीडियो के साथ, तब तक घर में रहो, सुरक्षित रहना, और जो है माता पिता जितना भी जो सब गुरुजन है, है ना, बड़ा जो भी सबका सेवा सत्कार में करो, खाना वाना बनाने सीखो, नए नए आइटम सब सीखो, है ना, ताकि हम लोग को भी टेस्ट कराना बाद में <laughs> क्या बनाने सीखा करना है, ठीक है। मिलते हैं बहुत जल्द नए वीडियो के साथ, चलो उड़ जाइए अब आज।